नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सर्दियों के मौसम में खूब पसंद से खाने वाली narial ka pitha और dudh pitha। ये बनती है बस तीन चार इंग्रेडिएंट से और बहुत ही आसान है बनाना। तो फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पीठा का स्टफिंग्स के लिए हमें चाहिए नारियल और गुड़। मैंने नारियल को भूनने के लिए खजूर का गुड़ इस्तेमाल किया है। नारियल को कूट लेना है और नारियल को गर्म पैन में दो मिनट तक ड्राई फ्राई कीजिए। उसके बाद उसमें गुड़ मिलाइए। मीडियम फ्लेम में नारियल को फ्राई करते रहिए। आपके स्वाद अनुसार और भी गुड़ ऐड कर सकते हैं। 10 से 12 मिनट में नारियल फ्राई हो जाएगी। बढ़िया सा खुशबू आने लगे तो समझिए नारियल फ्राई हो गया है। उसे एक बाउल में निकाल लीजिए। स्टफिंग्स रेडी है। अब आगे का तैयारी करते हैं। चावल का आटा ले लिया मैंने और गुनगुना गर्म पानी से जिस तरीक़ा से आटा सानते हैं उस तरह से सान लेना है। आटा को मुलायम ही सानना है। आटे का छोटा-छोटा लोई बना लेना है और हर एक लोई को हथेली से राउंड करके फ्लैट कर लेना है और उसके अंदर नारियल स्टफिंग्स भरकर मुंह को बंद कर देना है और साइड्स को मोड़ कर डिज़ाइन कर देना है। इस तरीक़ा से हर एक लोई में स्टफिंग्स भरकर पेठा रेडी कर लेना है। इस फिल्ड डो को हम दो तरीक़े से बनाएंगे। पहला दूध में बॉईल करके dudh pitha और दूसरा स्टीम करके सिद्धो पीठा। Dudh pitha के लिए एक कटोरी में दूध लेकर उसमें गुड़ मिलाकर साइड कर देना है। इसे क्या करना है हम आगे बताते हैं। दूध को बॉईल कीजिए और उसमें इलायची और फिल्ड डोज को देकर 10 मिनट पक, मीडियम फ्लेम में पकने दीजिए। 10 मिनट के बाद ओवन बंद करके बावल का गुड़ मिला हुआ दूध इसमें मिला दीजिए। ऐसा करने से गुड़ पूरे दूध में आसानी से इवनली स्प्रेड हो जाएगी, हमें ज़्यादा हिलाना नहीं पड़ेगा। सारे के सारा पीठा हमें साबुत मिलेगी, टूटेगी नहीं। आधा फिल डो हमने रख लिए थे सिद्ध पेठा के लिए। एक छन्नी लेना है और इसके इनसाइड ऑयल से ग्रीस कर लेना है और सारे पेठा को अंदर सजा कर रख लेना है। अब एक बड़ा बर्तन में पानी बॉईल करना है और उसके ऊपर पेठा वाला रखकर ऊपर से एक ढक्कन से ढक दीजिए। 10 मिनट के बाद एक कपड़े से पकड़ के छन्नी को नीचे उतार लीजिए और एक एक करके पेठा खाली कर लीजिए और सर्व करिए नॉलेन गुड़ के साथ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का ऑल बटन प्रेस करिए ताकि मेरा हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।